Hello everyone, welcome to CSE Society. आज के इस वीडियो lecture में हम CACHE MEMORY एवं उनके क्यों CACHE MEMORY का नीड क्या है हमारे पास, उनके वर्किंग एवं टाइप्स ऑफ CACHE MEMORY को कवर करेंगे। साथ में हम cache memory versus RAM, random access memory है जिसे मेन मेमोरी के नाम से जानते हैं, उनको भी क्या करेंगे, कवर करेंगे इस वीडियो lecture में। तो हम सबसे पहले जानते हैं कि CACHE MEMORY होता क्या है। CACHE MEMORY जो है एक स्मॉल मेमोरी है जो कि जिसका जो एक्सेस टाइम है वो बहुत ही ज़्यादा है, और ये जो जनरली लोकेट होगा कि इसके बीच में सीपीयू और मेन मेमोरी के बीच में लोकेट होता है। अब इस CACHE MEMORY का काम क्या है और इनका वर्किंग क्या है, इनका ज़रूरत क्यों पड़ता है कंप्यूटर नेटवर्क में, अभी हम देखते हैं। It store the subset of frequently access data and instruction from the main memory. कहने का क्या मतलब कि जब भी हम कोई हमारे पास एक सीपीयू होता है, वो कोई भी डाटा को जब फेच करता है मेन मेमोरी से, अगर हमारे पास वो मेन मेमोरी से फेच करेगा तो मेन मेमोरी का जो एक्सेस टाइम है वो बहुत ही कम है एज़ कंपेयर टू सीपीयू का प्रोसेसिंग टाइम। तो सीपीयू जो है अपना डाटा जो बहुत जल्दी प्रोसेस करता है, लेकिन अगर उसको फेच करने में ही टाइम लग जाए तो ऐसे सिचुएशन में क्या होगा कि हमारे पास जो ओवरऑल सिस्टम का जो परफॉर्मेंस है, ओवरऑल जो एफिशिएंसी है वो क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। और सीपीयू को यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, वेट करना पड़ेगा किसके लिए, कि डाटा हमें मेन मेमोरी दे तब जाके हम उसके ऊपर क्या कर सके, कोई भी प्रोसेस को एग्जीक्यूट करा सकें। तो इस चीज़ से बचने के लिए हम किसका यूज करते हैं, CACHE MEMORY का यूज करते हैं। तो CACHE MEMORY यहाँ पे क्या करता है कि मेन मेमोरी से कुछ फ्रिक्वेंटली एक्सेस डाटा जो सीपीयू को बहुत ज़्यादा ज़रूरत होता है डाटा का, उसको अपने में क्या करेगा, स्टोर करके रखता है। और जैसे ही सीपीयू डिमांड करता है वैसे ही क्या करेगा, CACHE MEMORY अपना जो डाटा है उस किसको प्रोवाइड करा देगा, सीपीयू को प्रोवाइड करा देगा। ठीक है, तो हम बोल सकते हैं कि जो CACHE MEMORY जो है वो स्टोर करता है कि इसको subset of frequently access data, सारे डाटा जो मेन मेमोरी में अवेलेबल है उन्हें नहीं, उनके कुछ subset of frequently access data को क्या करेगा, स्टोर करने का काम करता है कौन, CACHE MEMORY। CACHE MEMORY का मेन पर्पस यहाँ पे यही है कि इनके बीच में जो टाइमिंग गैप आ रहा है हमारे पास सीपीयू और मेन मेमोरी के बीच में, उसको क्या कर सके, कम रिड्यूस कर सके। ठीक है, by providing the access data, मतलब हमारे पास जो कैसे रिड्यूस करेगा, फास्ट वे में डाटा को सीपीयू को प्रोवाइड करा करके। तो हम यहाँ से हम समझ सकते हैं कि need for cache memory, cache memory क्या कहते हैं, ज़रूरत क्या हुआ। तो सबसे मेन बात तो यही है कि सीपीयू का जो हमारे पास जो टाइमिंग है कोई भी डाटा को प्रोसेस करने का वो बहुत ज़्यादा है, और अगर वो सीपीयू जो है अगर मेन मेमोरी से अगर डाटा को एक्सेस करता है तो मेन मेमोरी का जो डाटा प्रोवाइडिंग टाइमिंग है वो कम है। तो जब सीपीयू का डाटा प्रोवाइडिंग टाइम से प्रोसेसिंग टाइम हाई है और मेन मेमोरी का कम है, तो यहाँ पे सीपीयू को क्या कर जाएगा, वेट करना पड़ जाएगा कि मेन मेमोरी हमें डाटा देगा तब हम उस डाटा पे प्रोसेस करेंगे। इस वजह से हमारे पास जो ओवरऑल परफॉर्मेंस है सिस्टम का वो क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है। तो इसी ब्रिज को गैप, इसी जो प्रोसेस मेमोरी का जो गैप है इसको ओवरकम करने के लिए किसका ज़रूरत होता है, हमें CACHE MEMORY का ज़रूरत हो सकता है। तो हम बोल सकते हैं कि जो मेन मेमोरी और प्रोसेसर का बीच का जो स्पीड मिसमैच है उसको फुलफिल करने के लिए CACHE MEMORY ज़रूरत होता है, या हम बोल सकते हैं कि प्रोसेसर या मेमोरी के बीच में जो गैप आ रहा है टाइमिंग का, उसको फुलफिल करने के लिए क्या ज़रूरत होता है, CACHE MEMORY का ज़रूरत होता है। CACHE MEMORY हमारे पास क्या करता है, ओवरऑल जो हमारे पास सिस्टम का जो परफॉर्मेंस है उसको क्या कर देगा, इंक्रीज कर देगा। कैसे इंक्रीज करेगा, फास्ट वे में डाटा को एक्सेस करके, किस एक्सेस करके और प्रोवाइड कराएगा किसको, सीपीयू को। इस वे में हमारे पास जो कॉस्ट इफेक्टिव है वो क्या हो जाएगा, हमारे पास कम होगा। अब हम इसका वर्किंग देखते हैं। वर्किंग क्या, क्या होता है हमारे पास CACHE MEMORY का। अब जैसे ही सीपीयू कोई भी डाटा को आस्क करता है मेमोरी से, ठीक है, जैसे ही सीपीयू कोई भी डाटा का ज़रूरत पड़ता है, डाटा हो सकता है या इंस्ट्रक्शन हो सकता है, तो वो सबसे पहले जाएगा CACHE MEMORY के पास। CACHE MEMORY के पास जाएगा और CACHE MEMORY होता क्या है कि एक्चुअली में हम देखें तो CACHE MEMORY हमारे पास डिवाइड होता है ब्लॉक में, या हम बोल सकते हैं ईच लाइन, हर एक ब्लॉक में डिवाइड होता है। हम आगे भी देखेंगे कि कैसे, CACHE MEMORY का रिप्रेजेंटेशन क्या होता है। तो वहाँ पे जाएगा, ठीक है, सीपीयू वहाँ पे गया, इसको हम डायग्राम से देखते हैं। तो जैसे ही हमारे पास सीपीयू है, ठीक है, ये हमारे पास हो गया CACHE MEMORY हो गया, और ये हमारे पास मेन मेमोरी हो गया। तो सीपीयू को जैसे ही कोई भी डाटा का ज़रूरत पड़ता है तो वो डाटा सबसे पहले किससे पास डिमांड करता है, CACHE MEMORY के पास। अगर CACHE MEMORY के पास वो डाटा अवेलेबल है तो हमारे पास डाटा डायरेक्टली किस में आ जाएगा, सीपीयू में आ जाएगा, ताकि वो प्रोसेस कर सके। और इसी चीज़ को हम क्या बोलते हैं, CACHE HIT। CACHE HIT क्या हो जाएगा कि जब सीपीयू हमारे पास कोई भी डाटा को डिमांड करता है किसके पास, CACHE MEMORY के पास, और अगर वो जो डाटा है वो CACHE MEMORY में अवेलेबल है तो हम क्या बोलेंगे, कैसे क्या हो गया, हिट हो गया। कहने का मतलब क्या है कि हमारे पास डाटा क्या हो गया, फाउंड हो गया। तो इस केस में हमारे पास क्या हो जाएगा, CACHE HIT हो जाएगा। और अगर हमारे पास जो CACHE MEMORY के पास वो डाटा अवेलेबल नहीं है तो फिर हमें उस डाटा को कहाँ खोजना पड़ेगा, मेन मेमोरी में खोजना पड़ेगा। उस डाटा को कहाँ खोजना पड़ेगा, मेन मेमोरी में। तो इस केस में अगर सीपीयू डिमांड करता है किसी भी डाटा को और वो जो डाटा है वो CACHE MEMORY में अवेलेबल नहीं है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, CACHE MISS। मतलब कहने का क्या मतलब है कि कैसे में वो डाटा अवेलेबल नहीं है, CACHE MISS कहने का मतलब समझ में आ गया होगा। तो अब हमारे पास क्या हो जाएगा कि ये जो डाटा है वो मेन मेमोरी में अवेलेबल होगा, और अब मेन मेमोरी से फिर से वो डाटा आएगा किसमें, CACHE MEMORY में आएगा। यहाँ पे हम एक टेक्निक का यूज करते हैं, उसको बोलते हैं रिप्लेसमेंट एल्गोरिदम। आगे के वीडियो लेक्चर में हम इसके बारे में पूरा कवर करेंगे। अब रिप्लेसमेंट एल्गोरिदम का यूज करके जो कैसे का जो कुछ डाटा को वापस से मेन मेमोरी में भेज देंगे, और मेन मेमोरी का जो फ्रिक्वेंटली एक्सेस डाटा है वो किसमें आ जाएगा, CACHE MEMORY में, और फिर CACHE MEMORY से जाएगा सीपीयू में। तो यहाँ पे हम दो टर्म को समझे, CACHE HIT, अगर हमारे पास जो सीपीयू जो भी डाटा डिमांड करता है और अगर CACHE MEMORY के अंदर वो डाटा मिल गया तो उसे हम CACHE HIT बोलेंगे, अगर डाटा नहीं मिला तो हम उसको CACHE MISS बोलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे वही थ्योरी लिखा हुआ है, आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। अगर हम टाइप्स ऑफ CACHE MEMORY का बात करें तो हमारे पास जनरली तीन टाइप्स ऑफ CACHE MEMORY हमारे पास, लेवल वन, लेवल टू और लेवल थ्री। लेवल वन में अगर हम बात करें तो लेवल वन जो है स्मॉलेस्ट एंड फास्ट, सबसे ज़्यादा छोटा और सबसे ज़्यादा फास्ट CACHE MEMORY होता है। वो जनरली जो लोकेट होता है सीपीयू के नज़दीक ही लोकेट होता है। It is divided into separate instruction and data Cache L1 and LD and provide low latency access. Low latency मतलब कहने का क्या मतलब है कि यहाँ पे जो एक्सेस करने का जो जो टाइमिंग है वो यहाँ पे क्या हो जाता है, कम हो सकता है, रिड्यूसिंग टाइमिंग यहाँ पे कम हो सकता है। To frequently use data and instruction. Level two जो है वो जनरली लोकेटेड होगा कैसे और मेन मेमोरी के बीच में। लेवल वन जो है वो लोकेटेड था हमारे पास सीपीयू के नज़दीक या इनसाइड द सीपीयू। ये जो है मेन मेमोरी और कैसे के बीच में होगा। ये कहने का क्या मतलब है कि लेवल वन में अगर हमारे पास कोई भी डाटा नहीं मिलता तो वो लेवल टू में देखते हैं, लेवल टू में नहीं मिला तो फिर लेवल थ्री में जाएंगे। तो यहाँ पे इसका जो एक्सेस टाइम होगा वो कम हो जाएगा लेवल वन से। सेम इसमें एक्सेस टाइम जो हो जाएगा लेवल टू से कम हो जाएगा, ठीक है। जनरली लेवल थ्री यूज होता नहीं है कई बार, लेकिन हमारे पास कई बार एक्सेस ज़्यादा देने के लिए, कंप्यूटर का परफॉर्मेंस इंक्रीज करने के लिए हम लेवल थ्री CACHE MEMORY का यूज करते हैं। अगर हम इनके बीच में कंपेयर करते हैं CACHE MEMORY और RAM के बीच में, तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जो RAM है, जो हमारे पास जो मेन मेमोरी है वो जनरली स्टोरेज के लिए होता है, लेकिन इसमें भी स्टोरेज होता है, लेकिन ये टेम्परेरी वे में डाटा को क्या करता है, स्टोर करता है। अगर हम साइज़ का बात करें तो RAM का जो साइज़ है वो लार्जर होगा, जबकि CACHE MEMORY का साइज़ क्या हो जाएगा, कम होगा। एक्सेस स्पीड का बात करें तो ऑब्वियस सी बात है कैसे का क्या हो जाएगा, हाई होगा या फास्टर होगा एज़ कंपेयर टू RAM. अगर हम प्रॉक्सिमिटी का बात करें तो ये जो RAM जो है वो सीपीयू से बहुत ही दूर अवेलेबल होता है। CACHE MEMORY का लेवल वन जो है इनसाइड या near to the CPU available होता है। हायरार्की का बात करें तो हायर लेवल इन मेमोरी आ जाएगा, ये सबसे low lower level in memory hierarchy available होगा। परसिस्टेंस का बात करें तो कहने का मतलब क्या है कि RAM जो है वो नॉन वोलाटाइल है और CACHE MEMORY जो है वोलाटाइल। यहाँ पे वोलाटाइल और नॉन वोलाटाइल कहने का क्या मतलब है कि CACHE MEMORY में जो डाटा अवेलेबल है, अगर आपका पीसी या लैपटॉप या कंप्यूटर अगर ऑफ हो जाता है या तो हमारे उस केस में डाटा जो हमारे पास अवेलेबल था CACHE MEMORY में वो क्या हो जाएगा, लॉस हो जाएगा। लेकिन अगर हम मेन मेमोरी में बात करें तो हम उस डाटा को क्या कर सकते हैं, रिटेन कर सकते हैं और वो हमारा डाटा हमारा लॉस नहीं होगा। अगर हम कॉस्ट की बात करें तो CACHE MEMORY ऑब्वियस सी बात है, इसका एक्सेस टाइम ज़्यादा है, इसका मतलब इसका कॉस्ट क्या हो जाएगा, ज़्यादा होगा as compare to main memory. Latency कहने का मतलब क्या है, डिले टाइम का अगर हम बात करें तो RAM में हाई ही होगा डिले टाइम, जबकि CACHE MEMORY तो हाई एक्सेस स्पीड प्रोवाइड करता है, तो ऑब्वियस सी बात है इसका लो हो जाएगा डिले टाइम। यूजेज का बात करें तो ये स्टोर करता है डाटा और इंस्ट्रक्शन को फॉर एक्टिव प्रोग्राम के लिए, ये होल्ड करके रखता है जस्ट टेम्परेरी, जब भी सीपीयू को ज़रूरत करेगा तो ये फास्ट वे में क्या कर देगा, प्रोवाइड करा देगा। मैनेजमेंट का बात करें तो ये जो RAM जो है हमारे पास जो मेन मेमोरी वो ऑपरेटिंग सिस्टम के द्वारा मैनेज होता है, जबकि CACHE MEMORY जो है वो हमारे पास सीपीयू या हार्डवेयर के द्वारा मैनेज किया जाता है। That's all.